दोस्तों कि आप जानते हैं कि हमारे जो हील्स हैं यानि कि जो हमारी एडिया है उनमें दरारे क्यों आ जाती है, क्रैक क्यों हो जाती है और कभी-कभी तो उनमें इतना साथा दर्ध होता है, खून निकलने लग जाता है कि चलना हमारा मुश्किल हो जाता है और ऐसी प्रॉब्लम हमारी एडियो में ही क्यों आती है तो आज उसका हम कारण देखेंगे साथ ही साथ में उसका सल्यूशन भी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए तो वीडियो को बिना स्किप किये पूरा जरूर देखिए सबसे पहला रीजन ये है कि बढ़ती उम्र में हमारी स्किन जो है ऑईल बनाना कम कर देती है जिससे की खास करके सर्दियों में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है दूसरा कारण ये है कि हमारा बोडी का पूरा वेड जो हमारे पैर ही समालते हैं तो उन पर पहुत ज़्यादा प्रेशर परने की वज़े से क्रैक्स आते है पर आप ज़्यान के प्रेशान streams को प्रेशानित जो है पर दिखिंग कर दिखिंग economy ऐसी interesting amazing videos मैं आपके लिए रोज लाते रहती हूँ इस साथी वीडियो पे एक छोटी सा like भी ज़रूर कर देज़ेगा क्योंकि आपका एक एक like मेरे लिए बहुत माइने रखता है इस cream को बनाने के लिए सबसे पहली चीज और सबसे important चीज मैं आप ले रही हूँ वो है vaseline petroleum jelly ये किसी भी medical store में आपको आसानी से मिल जाती है ये तो care मैंने बड़ी डिबी ली है इसकी छोटी सी डिबी में मिलती है 5 रुपे वाली वो भी आप ले करके आ सकते हैं उसकी बाद चो अगली चीज आपको लेनी है वो है glycerine तो एक चोटा सा चमच मैंने आपड़ glycerine का लिया है जितना नारिल का तेल उतना ही quantity है मैंने glycerine लिया है सरदी के मौसम में कभी भी आपके एडी है ना वो सूखेगी नहीं क्रैक नहीं होंगे आपके एडियों में क्रैक नहीं होंगे इस सबी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लिजे आप चाहें तो डबल बॉइलर मेथड की मदद से इसको गरम भी कर सकते हैं ताकि जो वैसलीन है वो अच्छे से मेल्टों के इन चीज़ों के साथ मिक्स हो जाए या फिर अच्छे से ना दो मिनट तक कम से कम इसको लगातार चलाईए जिससे की यह एक क्रीम लाइक कंसिस्टेंसी में कंवर्ट हो जाएगी दोस्तो जब तक मैं इसे मिक्स कर रही हूं तक आप मुझे ही बताये कि आप मेरे इस वीडियो को दुन्या की किस कोंningar से देख रहे हैं भी आप रख सकते हैं, आप बाहर रखना चाहें, बाहर भी रख सकते हैं, इसको स्टोर करके, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एक महीने तक का बना करके आप रख सकते हैं इसको, इसी एड़ाइट कंटेनर में आप पैक करके रख दीजे, इसको अच्छे से लेना है, रोजान के अंदर तक जाकर आपके स्किन पर काम करती है आपके स्किन को इतनी ज्यादा मुलायम कर देगी ना कि आपको ऐसा लगेगा कि बच्चे वाले पैर है आपके इतनी सॉफ्ट है आपकी क्रीम कर देगी एक ही बार के इस्तमाल से आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा और आप खुछ सोचिए अगर आप इसको रुजाना लगाते हैं तो कितना फाइदेमंद यह चीज आपके लिए बनती है तो मैंने तो बहुत ही थोड़ी सी कॉंटिटी में बना आप चाहे तो ना हफते भर की क्रीम बना करके स्टोर करके रखेगा खतम हो गई तो दुबारा बहुत अच्छा मिलेगा और बस मसाज करने के बाद में आप कोई सौक्स वगेरा जो होता ना डीला सौक्स वगेरा वो पहन करके आप सो जाईए रात में इससे आपकी एडिया कभी भी नहीं फटेंगी और आपके पैर पिल्कुल मुलायम और सुंदर बने रहेंगे तो मै इंफर्मिटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले हो सके तो वीडियो को ज्यादा सदा शेयर जरूर करें अपने दोस्तों में रिष्चेदारों में तक ही आप विजरी उनकी भी मदद हो जाए थैंक्यू सो मुच वाचिंग्स वीड जाइकर